madhyapradesh 2 जुलाई 2019 मंगलवार। madhyapradesh की आज की सुबह सुबह की बड़ी खबरें। तो स्वागत है आपका Gyan Mitram News में। मैं हूं आपका ज्ञान मित्र Kuldeep pandey. दर्शकों, आज के सुबह हम बात करने जा रहे हैं madhyapradesh की आज की सुबह सुबह की बड़ी खबरों के विषय में, जो कि निकल के आ रही हैं 2 जुलाई 2019 मंगलवार से। कौन कौन सी खबरें हैं जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह का अपडेट न्यूज़ सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुंच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सके। चलिए दोस्तों, आज से आज शुरू करते हैं आज का विषय, जान लेते हैं पूरी अपडेट खबर को विस्तार से। आइए शुरू करते हैं पहली बड़ी अपडेट खबर से, जो कि निकल के आ रही है। कमलनाथ राहुल गांधी से मिल मिलकर निकले, बिना कुछ कहे चले गए। दोस्तों, बड़ी खबर है, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने आज कांग्रेस शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों से मुलाकात की। पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह, madhyapradesh के मुख्यमंत्री सीएम कमलनाथ सर और राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत, छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल और पुदुचेरी के सीएम वी नारायण स्वामी ने राहुल गांधी के घर पर उनसे मुलाकात की। पांचों राज्यों के सीएम ने राहुल गांधी से इस्तीफा वापस लेने का आग्रह किया। बैठक करीब दो घंटे चली। बैठक का कोई नतीजा नहीं निकला। बैठक के बाद गहलोत ने कहा, बैठक में अच्छी बातचीत हुई। चुनाव में हार जीत होती रहती है। राहुल गांधी के इस्तीफे पर अभी कोई फैसला नहीं है। राहुल को कार्यकर्ताओं की भावना बताई गई है। उम्मीद हो वो हमारी बात पर गौर करेंगे। वो सही समय लेने आने पर फैसला करेंगे। वर्तमान हालात पर उनके खुलकर बात हुई है। लोकसभा चुनाव में हार के बाद एक एक के बाद एक इस्तीफे हो गए हैं। राहुल गांधी समेत पार्टी के कई पदाधिकारियों ने इस्तीफे दिए हैं। वहीं राहुल गांधी भी अपने उनके इस्तीफे पर अड़े हुए हैं। सूत्रों से ये भी जानकारी मिली है कि कमलनाथ के madhyapradesh कांग्रेस अध्यक्ष पद से इस्तीफे की पेशकश भी की गई है, लेकिन राहुल गांधी ने इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं की है। इस बैठक में राहुल गांधी के सामने स्वयं का और कमलनाथ के इस्तीफे की पेशकश की रिपोर्ट और का पर गहलोत ने कहा कि इस्तीफे नतीजे के दिन आते हैं, मुख्यमंत्री को उनके इस्तीफे की पेशकश करनी होती है, फिर हाईकमान फैसला करता है कि आगे क्या करना है। बैठक से निकल निकले कमलनाथ ने कोई बयान नहीं दिया। आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं दूसरी बड़ी अपडेट खबर की, जो कि निकल के आ रही है। आती शिक्षकों ने 25 बोनस अंक की पेशकश ठुकराई। मंगलवार को अर्थात आज भोपाल में प्रदर्शन करेंगे पूरे कर्मचारी अतिथि शिक्षक। दोस्तों, आपको बता दें, अतिथि शिक्षकों ने अपनी मांग नियमितीकरण व पुराने अतिथि शिक्षकों को नियुक्तियों में वरीयता देने को लेकर एक बड़ा फिर आंदोलन के लिए कमर कस ली है। एक फिर एक फिर से अतिथि शिक्षक राजधानी भोपाल में मंगलवार अर्थात 2 जुलाई से इकट्ठा होंगे और सरकार से अपनी मांग मंगवाने की कोशिश करेंगे। जिलाध्यक्ष रविकांत गुप्ता ने बताया है कि जिले के अतिथि हजारों की तादाद में अलग-अलग स्थानों से भोपाल में के लिए रवाना होंगे। कांग्रेस ने नियमितीकरण के लिए दिया था वचन। दोस्तों, कांग्रेस के विधानसभा चुनाव के दौरान अपने वचन पत्र में अतिथि शिक्षकों को नियमितीकरण करने हेतु वचन दिया था। बता बताया गया है कि 12 नवंबर 2018 को कांग्रेस कार्यालय भोपाल में कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ व दिग्विजय सिंह द्वारा कहा गया था कि हम आप लोगों को तीन माह से में गुरुजी के तर्ज पर नियमित करेंगे, लेकिन आज छः माह बीत जाने के बाद भी सरकार ने कोई कदम नहीं उठाया है। तीन महीने और दस साल को बराबर कैसे तोल सकती है सरकार? दोस्तों, मध्यप्रदेश सरकार कांग्रेस कमेटी के प्रवक्ता सैयद जफर साहब के ट्विटर अकाउंट पर सोशल मीडिया पर व व्हाट्सएप व न्यूज़ चैनल फुटेज देखने से पता चला है कि मध्यप्रदेश की कांग्रेस सरकार के पिछले सत्र के में तीन माह का अधिक काम कर चुके ऑनलाइन जो प्रक्रियाओं से चयनित अतिथि शिक्षकों को वर्तमान ऑनलाइन अतिथि शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में 25 अंक देने का निर्णय लिया गया है। यह निर्णय विसंगतिपूर्ण है। अतिथि शिक्षक ऑनलाइन भर्ती प्रक्रिया में अनुभव के अंक ना दिए जाने के से पुराने अतिथि शिक्षक बहुत बड़ी संख्या में बाहर हो चुके हैं और तीन माह अनुभव वाले को 25 अंक देने देना कहीं नहीं कहीं ना कहीं उन पुराने अतिथि शिक्षकों के साथ धोखा है जिन्होंने वर्षों अल्प मानदेय पर प्रदेश का भविष्य संवारा व अब ओवर एज की कगार पर हैं या तो हो चुके हैं। इसी प्रकार पूर्व सरकार ने अतिथि शिक्षकों को स्थायी शिक्षक भर्ती के लिए दिए दिए जा रहा है 25 प्रतिशत आरक्षण में जो तीन सत्र व 200 दिन का अनुभव रखा है वह भी गलत है। इसका अतिथि शिक्षक संघ विरोध करता है। <clears throat> आइए बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं तीसरी बड़ी अपडेट खबर की जो कि निकल के आ रही है। हाउसिंग बोर्ड की संपत्तियां अब फ्री होल्ड नहीं होंगी, मकान मालिक नाराज। दोस्तों, आपको बता दें, मध्यप्रदेश गृह निर्माण और अधोसंरचना मंडल हाउसिंग बोर्ड के भूखंड या आवास लेने वाले लोगों को संपत्ति अब फ्री होल्ड नहीं होगी। इससे पूरे प्रदेश में हाउसिंग बोर्ड के आवासीय प्रोजेक्ट में फ्री होल्ड करने की प्रक्रिया थम गई है। दिलचस्प बात पहलू यह है कि फ्री होल्ड पर रोक का फैसला जो राज्य पूर्ववर्ती भाजपा सरकार ने लिया और इसका सर्कुलर भी तभी जारी हो गया था, लेकिन निचले स्तर पर पहुंचते पहुंचते इसे सात महीने से अधिक समय लग गया। इस खबर के सार्वजनिक होते ही हाउसिंग बोर्ड के संपत्ति मालिक नाराज हो गए हैं। मुख्यमंत्री मुख्यालय से मार्गदर्शन मांगा। दोस्तों, इस पुराने सर्कुलर को लेकर अधिकारी व हाउसिंग बोर्ड के भोपाल मुख्यालय के मार्गदर्शक ले रहे हैं कि आखिर क्या आखिर क्या करें।
इंदौर की बात करें तो यह हाउसिंग बोर्ड के विभिन्न प्रोजेक्ट में लगभग दस हज़ार पाँच सौ लीज धारक हैं। इनमें से अस्सी फीसदी लीज धारकों की संपत्ति की फ्री होल्ड होना बाकी है। हाउसिंग बोर्ड के विभिन्न दफ्तरों में अचानक आए एक इस सर्कुलर से अधिकारियों असमंजस में हैं। बहरहाल उन्होंने फ्री होल्ड करने की प्रक्रिया तो रोक दी है, लेकिन वह पुराना सर्कुलर उनके गले नहीं उतर पा रहा है। वे इस सर्कुलर के मायने जानने के लिए हाउसिंग बोर्ड के मुख्यालय संपर्क कर रहे हैं। बोर्ड के आयुक्त वाई के दोहरे ने बताया है कि स्थिति स्पष्ट होने करने और मार्गदर्शन के लिए मुख्यालय पत्र लिखा है। और फ्री होल्ड होने से से ये फ़ायदा दोस्तों आपको बता दें, हाउसिंग बोर्ड की संपत्ति फ्री होल्ड होने से प्लॉट या आवास धारकों को यह फ़ायदा होता है कि उन्हें हर साल लीज रेंट नहीं भरना होता है। उसकी संपत्ति हाउसिंग बोर्ड की लीज से मुक्त होकर वे इसके स्वामी हो जाते हैं। लीज शर्तों के बंधन से मुक्त मुक्ति मिल जाती है तथा अवधि के बाद लीज का नामांकन कराया जा सकता है। फ्री होल्ड पर इससे भी मुक्ति मिल मिल सकती है। फ्री होल्ड करने से पहले आवास धारकों को 10 साल का लीज रेंट एक मुश्त जमा करना होता है। साथ ही संपत्ति की कलेक्टर गाइडलाइन के दर की एक प्रतिशत राशि शासकीय खजाने में जमा करनी होती है। आइए बढ़ते हैं आगे बात कर लेते हैं चौथी बड़ी अपडेट खबर की जो कि निकल के आ रही है। कमलनाथ की महिला ओएसडी एवं आईएएस मनु श्रीवास्तव के खिलाफ एफआईआर। दोस्तों, मुख्यमंत्री कमलनाथ की ओएसडी प्रज्ञा ऋचा श्रीवास्तव और उनके आई आईएएस <clears throat> पति मनु श्रीवास्तव के खिलाफ प्रयागराज उत्तर प्रदेश के जॉर्ज टाउन थाने में मुकदमा दर्ज किया गया है। उन पर जमीन विवाद के चलते धमकाने और गाली गलौज करने के आरोप लगाए गए हैं। प्रयागराज के जॉर्ज टाउन थाने में अशोक कुमार पांडे नाम के एक व्यक्ति ने प्रज्ञा ऋचा श्रीवास्तव और मनु श्रीवास्तव के खिलाफ शिकायत की थी। शिकायतकर्ता ने आरोप लगाए हु, लगाए हुए कहा है कि जमीन के विवाद में दंपत्ति के इशारे पर चार लोगों ने के घर में घुसकर गाली गलौज करते हुए जान से मारने की धमकी दी है। कोर्ट के आदेश पर पुलिस पुलिस रिपोर्ट दर्ज कर मामले की जांच में जुटी हुई है। अशोक का कहना है कि वो लाउदर रोड पर बने उन्नीस सौ पंचानवे में रेंट अधिकारी से आवंटित मकान में परिवार के साथ रह रहा है। आइए बढ़ते हैं आगे बात कर लेते हैं पांच अंतिम बड़ी खबर के बारे में जो कि निकल के आ रही है। <clears throat> अधिकारियों को इतना अहंकार नहीं होना चाहिए, कैलाश विजयवर्गीय। दोस्तों, कैलाश विजयवर्गीय का बड़ा बयान सामने आया है। भाजपा महासचिव कैलाश विजयवर्गीय ने अपने विधायक बेटे आकाश विजयवर्गीय द्वारा निगम अफसरों की बैट से पिटाई करने के मामले में बेटे आकाश और अधिकारियों दोनों का कच्चा खिलाड़ी करार दिया है। कैलाश ने सोमवार को घटना को दुर्भाग्यपूर्ण बताते हुए कहा, मुझे लगता है कि दोनों पक्ष आकाश और निगम अधिकारी एक कच्चे खिलाड़ी हैं।
ये बड़ा मुद्दा नहीं था, लेकिन इसे बड़ा बनाना बना दिया गया है। उन्होंने यह भी कहा कि अधिकारियों को इतना अहंकार नहीं होना चाहिए। उन्होंने कहा कि मैं पार्षद, मेयर और विभागीय मंत्री रहा हूं। हम बारिश के दौरान किसी भी आवासीय भवन को ध्वस्त नहीं करते हैं। मुझे नहीं पता कि सरकार ने इस मामले में कोई आदेश जारी किया था। अगर ऐसा हुआ है तो वह यह उनकी ओर से गलती है। जब किसी जर्जर इमारत को ध्वस्त करते हैं तो पहले ही वहां रहने वाले लोगों के लिए धर्मशाला में व्यवस्था की जाती है। अधिकारियों को इतना अहंकार नहीं होना चाहिए, उन्हें जनप्रतिनिधियों से बात करनी चाहिए। दोनों पक्ष इस बात को समझें ताकि दोबारा ऐसी घटना ना हो। नगर निगम 2 जुलाई को फिर से उसी बिल्डिंग को तोड़ने वाले हैं जिस बिल्डिंग की वजह से विवाद हुआ था। नगर निगम उसे फिर से तोड़ने वाले हैं, जिसके लिए उन्होंने 2 जुलाई की तारीख तय की है। साथ ही ऐलान किया है कि यदि किसी ने बाधा डालने की कोशिश की तो कानून कार्रवाई की जाएगी। दर्शकों, तो कुछ जानकारी जो हम आपके लेकर आए थे madhyapradesh की आज की प्रमुख खबरें जो निकल के आ रही थी madhyapradesh की सुबह सुबह से बड़ी खबरें। तो आशा करते हैं आपको हमारा आज का विषय बस पसंद आया होगा। यदि पसंद आया हो तो लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें ताकि सभी जानकारी से लाभान्वित हो सकें। इसको आज के इस वीडियो में इतना ही। हम फिर हाजिर होते हैं एक नए विषय के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।